हेलो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर में जा करके सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम डाउनलोड कर लेना होगा। तो चलिए हम बता देते हैं कि इंस्टाग्राम आप प्ले स्टोर से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम। तो चलिए हम इंस्टाग्राम टाइप कर देते हैं। इंस्टाग्राम टाइप करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा और इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो हमने इंस्टॉल कर रखा है, तो चलिए अब हम इसे ओपन करके आपको चलाना बताते हैं कि इंस्टाग्राम का अकाउंट कैसे बनाया और इसे कैसे चलाया जाता है। तो चलिए हमने इंस्टॉल कर रखा, अब इसे ओपन कर लेते हैं। तो इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अगर आप इस इंस्टाग्राम पे नए हैं, इससे पहले कभी नहीं चलाएं, तो यहाँ पे आपको साइन अप का एक ऑप्शन दिख रहा है, साइन अप का नीचे, तो साइन अप पे क्लिक करेंगे। अगर आप इंस्टाग्राम पहले से अकाउंट बना चुके हैं तो यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड डाल करके यहाँ पर आप लॉगिन कर लें। तो यहाँ पर आपको साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है या फिर ईमेल आईडी डालना है, दोनों से आप बना सकते हैं इंस्टाग्राम। तो चलिए हम ईमेल आईडी डाल देते हैं। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पे आपका फुल नेम डालना है, पासवर्ड डालना है। तो चलिए हम अपना नाम डाल देते हैं। नेम डालने के बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड को ऐसा भी चूज कर ले, तो चलिए हम चूज कर लेते हैं पासवर्ड। पासवर्ड चूज करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू एंड सिंक कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करना है। इस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेना है। तो चलिए हम डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेते हैं। डेट ऑफ बर्थ चूज करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको यूज़र नेम अगर चेंज करना है तो चेंज यूज़र नेम पे क्लिक करके कर सकते हैं, और ये चेंज यूज़र नेम आप बाद में भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं रजिस्ट्रेशन हो चुका है। और यहाँ पर आप अगर फेसबुक से कनेक्ट करना चाहते हैं तो कनेक्ट टू फेसबुक पे क्लिक करें करेंगे। तो चलिए हम फेसबुक से कनेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो स्किप करते हैं। स्किप करने के बाद यहाँ पे आपको फिर स्किप करना है। स्किप करने के बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो चूज करना है। आप जो जैसा भी फ़ोटो चूज कर सकते हैं प्रोफाइल में। तो चलिए अगर आपको फ़ोटो चूज करना है तो ऐड ए फ़ोटो पे क्लिक करेंगे। अगर आपको अभी फ़ोटो नहीं चूज करना है, फ़ोटो नहीं सेलेक्ट करना है तो स्किप पे टाइप करेंगे। तो चलिए हम ऐड ए फ़ोटो पे करते हैं। और यहाँ पे अगर आपको कैमरा कर ओपन करके फ़ोटो लेना है तो यहाँ पे टेक फ़ोटो पे करना। अगर आपका फ़ोटो गैलरी में है या फिर लाइब्रेरी में, एल्बम में है तो चूज फ्रॉम लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पे आ चुका है।
लाइब्रेरी, तो यहाँ से आप अपना फ़ोटो चूज कर लेंगे। तो चलिए हम अपना चूज कर लेते हैं। चूज करने के बाद यहाँ पे आपको कॉर्नर में तीर वाला निशान दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि मेरा ओपन हो चुका है और यहाँ पे फॉलो करने बोल रहा है किसी को। तो चलिए हम इसे सलमान खान को फॉलो कर लेते हैं। फॉलो करने के बाद यहाँ पे ऊपर में कॉर्नर में तीर का निशान दिख रहा है, इसे इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका पा रहा हूँ कि यहाँ पे मेरा होम में आ चुका है, यहाँ पर मेरा इंस्टाग्राम बन चुका है प्रोफाइल। तो यहाँ पर आप जिस किसी को भी फॉलो करेंगे यहाँ पर उसका पोस्ट दिखेगा। और यहाँ पे अगला है जो सर्च है, तो सर्च में यहाँ पर सर्च बार में टाइप करके आप किसी पर्सन को फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि हम टाइप कर लेते हैं। सर्च बार में टाइप करने के बाद यहाँ पे उसका जो प्रोफाइल है आ, आ जाएगा और यहाँ पर आप उस पर क्लिक करके यहाँ पर से आप फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के बाद यहाँ पे आप उसका पोस्ट देख सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। और यहाँ पे अगला जो है प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके आप कोई भी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं अपने इंस्टाग्राम पे, वीडियो अपलोड कर सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पे आप यहाँ पे प्रोफाइल वाला आइकन पे जा कर के प्रोफाइल देख सकते हैं अपना, यहाँ से प्रोफाइल देख सकते हैं आप। यहाँ से एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपना यूज़र नेम, वेबसाइट डाल सकते हैं, बायो डाल सकते हैं। और यहाँ पर यहाँ पर आप स्टोरी लगा सकते हैं अपना, आपका जो भी स्टोरी है यहाँ पे क्लिक करके आप कैमरा चालू करके फ़ोटो कर क्लिक करके स्टोरी लगा सकते हैं, या फिर अपने गैलरी से आप कोई भी स्टोरी लगा सकते हैं। तो मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको इंस्टाग्राम चलाना सीख गए होंगे। अगर आप इंस्टाग्राम चलाना सीख गए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।